Hello friends, welcome to the channel Preet's Garden. Friends, जब हम gardening करते हैं तो हमें gardening से रिलेटेड कुछ सामान की अक्सर ज़रूरत पड़ जाती है, जैसे fertilizer, पेस्टिसाइड वगैरह या और भी gardening से रिलेटेड कुछ आइटम्स होती हैं। तो वैसे तो ये किसी भी नर्सरी पर फ्रेंड इजीली अवेलेबल हो जाती है, आप कहीं से भी परचेज़ कर सकते हैं। बट कई बार सिचुएशन ऐसी आ जाती है कि हम लोग नर्सरी नहीं जा पाते किसी भी वजह से, या जैसे पिछले दिनों लॉकडाउन की सिचुएशन आ गई थी तो हम लोग नर्सरी नहीं जा पा रहे थे। तो इन चीज़ों की रिक्वायरमेंट तो फ्रेंड्स रहती ही है। और जब हम नर्सरी नहीं जा पाते फ्रेंड्स तो हमारे माइंड में सबसे पहले आता है कि चलिए Online Shopping कर लेते हैं gardening products के लिए। और जैसे भी हम कोई भी वेबसाइट विज़िट करते हैं फ्रेंड्स Online Shopping के लिए gardening products की, तो आप देखेंगे कि वहाँ पर आपको सीधे डबल रेट देखने को मिलेंगे और बहुत ज़्यादा कॉस्टली प्रोडक्ट्स मिलते हैं online gardening के। तो वहीं फ्रेंड्स हम ये सोचते हैं कि जो चीज़ हमें हंड्रेड रुपीज़ में मिल रही है हम उसके लिए टू हंड्रेड रुपीज़ क्यों दें, और उसके ऊपर से हमें कई बार उनका डिलीवरी चार्जेस भी देना पड़ जाता है, तो वो प्लांट्स और भी कॉस्टली पड़ जाते हैं हमें। तो आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको अपनी Online Shopping दिखाऊंगी कि मैंने कौन-कौन से fertilizer मंगाए हैं ऑनलाइन और किस प्राइस पर मुझे मिले हैं। और मुझे तो फ्रेंड्स ये बहुत रीज़नेबल प्राइस लगी और सेलर की जो भी इन्फॉर्मेशन होगी फ्रेंड्स वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां पर जाकर चेक कर सकते हैं। और फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं कि मैंने कौन-कौन से प्रोडक्ट्स परचेज़ किए हैं और किस प्राइस पर मुझे मिले हैं। उससे पहले फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल बटन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन साथ-साथ मिलते रहें। तो सबसे पहले देखिए मैंने cocopeat के एक फाइव के जी की ब्रिक परचेज़ की है और cocopeat का आजकल gardening में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है फ्रेंड्स। Cocopeat को आप कटिंग लगाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, सीड्स ग्रो करने के लिए यूज़ कर सकते हैं और cocopeat में हम जो भी सीड्स लगाते हैं फ्रेंड्स उनका जर्मिनेशन रेट बहुत ज़्यादा होता है। तो gardening में इसका आजकल बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है फ्रेंड्स। और ये ब्रिक फ्रेंड्स अगर बात करें रेट की तो मुझे ये टू हंड्रेड रुपीज़ में मिली है और काफ़ी रीज़नेबल प्राइस पर मिला। मैंने ऑनलाइन पहले चेक किया था जो फेमस वेबसाइट्स हैं gardening products के लिए, तो कहीं पर तीन सौ, चार सौ, साढ़े चार सौ इस तरह के प्राइसेस मुझे मिल रहे थे। बट जब मैंने Delhi cinder and fertilizer से ये प्रोडक्ट मंगाया तो ये मुझे टू हंड्रेड रुपीज़ में मिली है फ्रेंड्स, वन ब्रिक फाइव के जी की। उसके बाद ये देखिए फ्रेंड्स ये है साफ fungicide. वैसे तो मैं फ्रेंड्स केमिकल fertilizer यूज़ नहीं करती हूँ, मैं organic products ही यूज़ करती हूँ। बट अभी जैसे बारिश हो रही है, मेरे कुछ प्लांट्स हैं फ्रेंड्स जो ख़राब हो रहे हैं, और कोशिश की थी मैंने उनको ऑर्गेनिक तरीके से भी बचाने की, बट ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं मिला मुझे। तो उनको बचाने के लिए सिर्फ मैंने ये साफ fungicide मंगाया है फ्रेंड्स। बहुत कम मात्रा में मैं इसको यूज़ करूँगी, क्योंकि जितना भी हो हमें केमिकल को अवॉइड करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड्स प्लांट्स ख़राब हो जाए उससे तो अच्छा है कि थोड़ा सा यूज़ कर लिया जाए। तो मैंने साफ fungicide मंगाया है, ये मुझे हंड्रेड ग्राम का पैकेट है फ्रेंड्स, और ये मुझे एट्टी रुपीज़ पर पैकेट मिला है। मैंने दो पैकेट मंगवा लिए हैं ये। और ये भी रीज़न फ्रेंड मैं आपको बताऊंगी कि मैंने इकट्ठे दो पैकेट क्यों मंगवाए हैं। उसके बाद फ्रेंड्स ये देखिए राइस हस्क है, ये भी आपकी जो मिट्टी होती है फ्रेंड्स उसको वेल ड्रेन्ड बनाने में बहुत अच्छा काम करती है। दूसरा, जैसे मान लीजिए गर्मी ज़्यादा होती है समर्स के टाइम पर, तो आप राइस हस्क को एज अ मल्च यूज़ कर सकते हैं अपने प्लांट्स में उनको गर्मी से बचाने के लिए। और साथ में ये आपकी मिट्टी को पोरस भी बनाती है, तो इसको भी आजकल gardening में बहुत यूज़ किया जा रहा है फ्रेंड्स। ये मैंने एक किलो मंगवाई है और मुझे ये फिफ्टी रुपीज़ का पैकेट मिला है। नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है फ्रेंड्स ये देखिए leaf mould compost है। और leaf mould जो पत्तियों की खाद होती है फ्रेंड्स, सूखी पत्तियों को डिकम्पोज करके बनाई जाती है। ये कार्बन का बहुत अच्छा सोर्स होती है और भी काफ़ी सारे न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ होते हैं प्लांट्स के लिए जो बहुत ज़रूरी होते हैं। तो ये एक पैकेट फोर के जी का है फ्रेंड्स, और ये मुझे फिफ्टी रुपीज़ पर के जी मिली है। और ये देखिए मैंने दो पैकेट मंगवाए हैं, यानी कि मैंने आठ किलो leaf mould मंगवाई है, क्योंकि मुझे प्राइस इसका बहुत रीज़नेबल लगा। और बार बार मंगवाने से फ्रेंड्स मैंने एक ही बार मंगवाना अच्छा समझा, क्योंकि इतने सारे प्लांट्स हो जाते हैं तो fertilizer वगैरह की तो ज़रूरत पड़ती ही रहती है। तो ये मुझे फिफ्टी रुपीज़ पर के जी मिली है फ्रेंड्स। काफ़ी सारे पोषक तत्व होते हैं इसमें प्लांट्स के लिए। उसके बाद ये देखिए फ्रेंड्स मैंने ये एक एप्सम सोल्ट का पैकेट मंगवाया है, ये वन किलोग्राम का पैकेट है। और एप्सम सोल्ट भी हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ज़रूरी होता है फ्रेंड्स। हाँ, जैसे हमारे प्लांट्स का फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है कि हमारे प्लांट्स अपना खाना खाना सॉरी खाना खुद बनाते हैं, तो उस प्रोसेस में ये हेल्प करता है फ्रेंड्स। अक्सर हमारे प्लांट्स की लीव्स पीली पड़ने लग जाती हैं या जब उसमें मैग्नीशियम सल्फेट की कमी हो जाती है तो प्लांट दूसरे जो फर्टिलाइज़र्स होते हैं, हम कितने भी फर्टिलाइज़र यूज़ कर ले फ्रेंड्स, प्लांट उनको एब्जॉर्ब ही नहीं करेगा और उसमें न्यूट्रिशन की डेफिशिएंसी हो जाएगी। तो एप्सम सोल्ट का रेगुलर यूज़ हमारे प्लांट्स की ग्रोथ को प्रमोट करता है और मैं इसको अपने प्लांट्स में रेगुलर यूज़ करती हूँ फ्रेंड्स। ये एक ऑर्गेनिक fertilizer है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है इससे। और ये फ्रेंड्स मुझे वन के जी का पैकेट हंड्रेड रुपीज़ में मिला है। उसके बाद जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है फ्रेंड्स ये देखिए स्टोन डस्ट है, मैंने भी ये फर्स्ट टाइम ही मंगवाई है। और क्योंकि हम वेजिटेरियन हैं फ्रेंड्स, हम बोन मील वगैरह यूज़ नहीं करते हैं और उसके बाद केमिकल भी यूज़ नहीं करती हूँ ज़्यादा मैं, तो जो हमारे प्लांट्स की कैल्शियम की रिक्वायरमेंट होती है, उसकी वजह से थोड़ी सी पत्तियों का जो कलर होता है वो ख़राब होने लग जाता है या प्लांट की अच्छे से ग्रोथ नहीं हो पाती है। तो उसके लिए फ्रेंड्स मैंने ये स्टोन डस्ट का ऑर्डर किया है, स्टोन डस्ट मंगवाई है मैंने, क्योंकि ये कैल्शियम की बहुत अच्छे से पूर्ति करती है हमारे प्लांट्स में और प्लांट्स की ओवरऑल ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। और ये फ्रेंड्स मुझे ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का वन किलोग्राम का पैकेट मिला है। उसके बाद जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है फ्रेंड्स, ये देखिए vermicompost है। vermicompost की फ्रेंड्स अगर बात करें तो vermicompost plants की जान होती है फ्रेंड्स। अगर vermicompost आप अपने प्लांट्स में देंगे तो आपको बहुत अच्छी रिज़ल्ट मिलेंगे उसके। और मैं तो ये मानती हूँ कि vermicompost की खाद सबसे बेस्ट होती है, क्योंकि इसमें आपको नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस, उसके अलावा जो भी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं सभी तरह के मिल जाते हैं फ्रेंड्स। तो आपको अपने प्लांट्स में अच्छी ग्रोथ के लिए इसका ज़रूर यूज़ करना चाहिए। और ये बिल्कुल प्योर ऑर्गेनिक है फ्रेंड्स, इसमें कोई मिलावट नहीं है। और ये मुझे थर्टी रुपीज़ पर केजी के अकॉर्डिंग मिली है फ्रेंड्स। ये मैंने चार किलो मंगवाई है। और फ्रेंड्स वैसे तो आपको vermicompost देखिए दस रुपये किलो भी मिल जाएगी और साठ रुपये किलो भी मिल जाएगी, लेकिन जो मैटर करती है वो प्रोडक्ट की क्वालिटी भी मैटर करती है, क्योंकि अगर हम पंद्रह बीस रुपये किलो वाली vermicompost ले आते हैं तो और ज़्यादा इफ़ेक्ट उसका नहीं मिलता है। तो वही बात पड़ जाती है फ्रेंड्स कि अगर हम बढ़िया क्वालिटी की अच्छी क्वालिटी लेते हैं तो कम प्रोडक्ट में हमारा काम चल जाता है, कम क्वांटिटी में, और हमें कम क्वांटिटी में ही अच्छे रिज़ल्ट मिलते हैं। तो vermicompost के लिए हमें ज़रूर प्लांट्स में हमें vermicompost यूज़ करनी चाहिए फ्रेंड्स। ये तीस रुपये किलो मिली है मुझे। उसके बाद जो नेक्स्ट प्लांट जो fertilizer है फ्रेंड्स, ये है neem khali. ये एक किलो का पैकेट है। और neem khali का यूज़ बता देती हूँ फ्रेंड्स, neem khali भी हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ज़रूरी होती है। और जब भी हम कोई प्लांट रिपोर्ट करते हैं उसमें अगर हम साथ में neem khali ऐड कर देते हैं तो हमें अलग से कोई fungicide या पेस्टिसाइड यूज़ करने की ज़रूरत नहीं रहती है। हमारे प्लांट बैक्टीरिया, फंगस, इन्फेक्शन वगैरह से बचे रहते हैं। और साथ में ये बहुत अच्छे fertilizer का काम भी करती है। इसमें नाइट्रोजन बहुत अच्छी मात्रा में होता है और उसके अलावा और भी काफ़ी सारे पोषक तत्व होते हैं, तो ये भी हमें अपने प्लांट्स में ज़रूर यूज़ करनी चाहिए फ्रेंड्स। और एक चीज़ और बताती हूँ, जब भी आप कोई भी लिक्विड fertilizer बनाते हैं फ्रेंड्स, जैसे मान लीजिए आप मस्टर्ड केक का fertilizer बनाते हैं तो अक्सर लोगों की प्रॉब्लम होती है कि उसमें कीड़े हो जाते हैं। तो जब भी आप मस्टर्ड केक का fertilizer बनाएं, आप उसमें एक से दो चम्मच अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग neem khali डाल दीजिए, तो उसमें कीड़े नहीं होंगे और आपके fertilizer की जो क्वालिटी होगी वो भी इम्प्रूव हो जाएगी। तो neem khali मुझे यहाँ वन किलो का पैकेट फ्रेंड्स फिफ्टी रुपीज़ का मिला है। तो मैंने ये चार पैकेट मंगवाए हैं क्योंकि प्लांट्स ज़्यादा होते हैं तो रिक्वायरमेंट हो ही जाती है इन चीज़ों की। उसके अलावा फ्रेंड्स ये देखिए, एक मैंने ये अनवॉश cinder मंगवाई है। cinder मैंने पहले यूज़ नहीं किया है फ्रेंड्स, मेरा भी फर्स्ट टाइम ही एक्सपीरियंस है। और जब हम गार्डनर कोई भी नई चीज़ देखते हैं तो फ्रेंड्स हमें भी लगता है कि हमें कुछ नया ट्राई करके देखना चाहिए। तो इसको मैं अपने रोज़ प्लांट्स के लिए यूज़ करूँगी और कैसे यूज़ करूँगी फ्रेंड्स वो भी मैं आपको बताऊँगी। तो ये अगर आप यहाँ से लेना चाहते हैं फ्रेंड्स तो ये आपको थर्टी रुपीज़ पर केजी के अकॉर्डिंग मिल जाएगी अनवॉश जो सिंडर होती है। और जो वॉश्ड सिंडर है अगर आप वो लेते हैं फ्रेंड्स तो उसके लिए आपको अलग से कॉस्ट मिलेगी। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको बता देती हूँ कि ये प्रोडक्ट्स मैंने कहाँ से परचेज़ किए हैं। फ्रेंड्स ये प्रोडक्ट्स मैंने Delhi cinder and fertilizer के नाम से सेलर हैं उनसे परचेज़ किए हैं और काफ़ी रीज़नेबल प्राइस पर मुझे मिल गए हैं फ्रेंड्स। और बहुत अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स हैं फ्रेंड्स, मैंने जो मंगवाए हैं उनकी क्वालिटी तो मुझे बहुत अच्छी लगी। और इनके अलावा आपको वहाँ पर और भी प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे फ्रेंड्स। जब आप उनसे कांटेक्ट करेंगे तो वो आपको अपनी कैटलॉग सेंड कर देंगे व्हाट्सएप पे, और आप उसमें देखेंगे कि आपको gardening से रिलेटेड काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे, जैसे फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड। अगर आप केमिकल लेना चाहते हैं तो आपको केमिकल प्रोडक्ट्स भी मिल जाएंगे और ऑर्गेनिक लेना चाहते हैं तो आपको ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स भी मिल जाएंगे। और उसके अलावा gardening से रिलेटेड और भी सामान जैसे खुरपी या टूल्स वगैरह जो भी होते हैं और स्टोन्स वगैरह जैसे डेकोरेशन के लिए हमारे garden में काम आते हैं वो भी आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। तो काफ़ी तरह के प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे फ्रेंड्स वहाँ पर आपको gardening से रिलेटेड। आप एक बार उनसे कांटेक्ट ज़रूर करके देख लीजिए। और अगर आपका product friends thousand rupees plus होता है तो आपको डिलीवरी चार्जेस भी नहीं बियर करने पड़ेंगे, आपको शिपिंग बिल्कुल फ्री में मिलेगी। तो उनकी डिटेल फ्रेंड मैं अपडेट कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां पर जाकर चेक कर सकते हैं और सेलर को कांटेक्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स आज का वीडियो मेरा आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो में बढ़िया सी जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.